हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग हिंदी व्याकरण के महत्वपूर्ण क्वेश्चन का टॉपिक वाइज तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज का सत्रह नंबर वीडियो है। इससे पहले हम हिंदी व्याकरण के महत्वपूर्ण क्वेश्चन के लिए इस तरह का सोलह वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। तो अगर आप अभी तक इस सभी सोलह वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जा कर के ज़रूर देख लीजिएगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि पिछले वीडियो में हम लोग मुहावरा और लोकोक्ति से संबंधित जो है 25 क्वेश्चन जो है डिस्कशन किए थे। तो आज का जो आपका वीडियो है मुहावरा और लोकोक्ति से ही होगा, लेकिन आपका जो छब्बीस नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट हुआ काफ़ी महत्वपूर्ण जो है आज के इस वीडियो में हम लोग जो है मुहावरा और लोकोक्ति देखने वाले हैं। तो ध्यान से देखिएगा और जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को पहले से पता हो तो उसका आंसर आप लोग साथ साथ लिखते चलिएगा, इससे आपको काफ़ी जो है फ़ायदा होगा और आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक लाइक इस वीडियो को कर लीजिए और ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। 26 नंबर आपका क्वेश्चन है, पूछ आ, पूछा जा रहा है कि बाल बांका न होना। तो बाल बांका न होना इसका क्या अर्थ होगा? तो 26 का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा। डैट मीन्स याद रखेंगे साफ साफ बच जाना, साफ साफ बच जाना यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। मतलब साफ साफ बच जाने का मतलब कुछ भी न बिगड़ना, इस तरह से भी आप इसको खा सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, बोला जा रहा है कि हाथ साफ करना मुहावरे का सही अर्थ क्या है। सिंपल सा है, हाथ साफ करना, ठीक है। तो हाथ साफ करना इसका क्या अर्थ होगा? तो सत्ताईस का सी ऑप्शन आपका सही होगा। याद रखेंगे चोरी करना। क्या करना? चोरी करना। अगर कोई चोरी कर रहा है तो हम कह सकते हैं कि वह हाथ साफ कर चुका, मतलब अगर कोई चोरी कर चुका है तो हम कहेंगे कि ये क्या कर चुका है, हाथ साफ कर चुका है। इस तरह से भी आप लोग वाक्य में इसका प्रयोग कर सकते हैं। चलिए आगे देखिए, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि बीरा उठाना, बीरा उठाना का क्या अर्थ होगा? तो अट्ठाईस का आपका बी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही होगा। डैट मीन्स याद रखेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दृढ़ निश्चय करना, क्या करना, दृढ़ निश्चय करना यहाँ पर आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ जाएंगे और उनतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि पांचों उंगलियां घी में रहना, पांचों उंगलियां घी में रहना इसका क्या अर्थ होगा? तो उनतीस का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही होगा। याद रखेंगे मौज मस्ती में रहना, पांचों उंगलियां घी में रहना मतलब मौज मस्ती में रहना, ये आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा। चलिए देखिए तीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पानी पीटना, पानी पीटना मतलब आप सभी कभी-कभी देखते होंगे कि आपको भी कोई बोल देता हो कुछ भी काम नहीं तो जाओ आप पानी पीटो, तो पानी पीटने का क्या अर्थ होगा? तीस का बी ऑप्शन आपका सही होगा। याद रखेंगे व्यर्थ का काम करना, क्योंकि पानी पीटने से आपको कुछ भी मिलने वाला नहीं है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है पगड़ी रखना, पगड़ी रखना इस मुहावरे का क्या अर्थ होगा? ठीक है, तो इकतीस का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन जो है सही होगा। याद रखेंगे इज्जत दांव पर रखना।
इज्जत दाव पर रखना यहाँ पर आपका बिल्कुल ही जो है सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ जाएंगे और देखेंगे यहाँ पर आपका जो है बत्तीस नंबर क्वेश्चन। आपको बता दें कि इसका पीडीएफ आपको हमारे मोबाइल ऐप पर मिल जाएगा। तो जो लोग अभी तक पीडीएफ जो है डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पीडीएफ जो है मोबाइल ऐप का लिंक मिलेगा, उस पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए देखेंगे बत्तीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पलक बिछाना, पलक बिछाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो बत्तीस का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे स्वागत के लिए उत्सुक रहना, स्वागत के लिए उत्सुक रहना यहाँ पर आपका क्या होगा, सही आंसर होगा। तैंतीस देखिए पूछा जा रहा है कि अंगारे पर लोटना, अंगारे पर लोटना, अंगारा क्या होता है आपको पता होना चाहिए कि ये जो जलती हुई आग है उसको हम लोग अंगारा कहते हैं। तो उस पर लोटना मतलब उस पर लेटना जो है क्या उस पर सोना, इस तरह से आप कह सकते हैं। तो इस कितना जो है इस दुखद ये काम हो सकता है। तो यहाँ पर तैंतीस का जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा। याद रखेंगे दुख सहना, दुख सहना मतलब अगर कोई बहु कोई व्यक्ति अगर बहुत दुख सह रहा है तो हम कह सकते हैं कि वो व्यक्ति अंगारे पर लौट रहा है, ठीक है। इसके बाद देखिए आप लोग चौंतीस नंबर क्वेश्चन, चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि अंगूठा अंगूठा चूमना, अंगूठा चूमने का क्या अर्थ है? तो चौंतीस का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा। रखेंगे खुशामद करना, क्या करना, खुशामद करना। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि अंधे की लकड़ी, अंधे की लकड़ी आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई व्यक्ति अंधा है तो उसके लिए जो उसका लकड़ी होता है मतलब उसका जो डंडा होता है वही एक क्या होता है, सहारा होता है। तो पैंतीस का ए ऑप्शन जो है आपका सही होगा। देखेंगे एक ही सहारा, अंधे के लिए उसका लकड़ी ही एक क्या होता है, सहारा होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे और छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। पूछा जा रहा है कि अंगूठा दिखाना, अंगूठा दिखाना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो छत्तीस का ए ऑप्शन आपका सही होगा। देखेंगे धोखा देना, क्या करना, धोखा देना। आगे देखिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अंगार बरस बरसना, अंगार बरसना इसका जो है सही आपका अर्थ क्या होगा? तो सैंतीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका डी होगा। That means आप याद रखेंगे कि कड़ी धूप होना, क्या होना, कड़ी धूप होना। चलिए आगे बढ़ जाएंगे और देखेंगे अड़तीस नंबर क्वेश्चन। यहाँ जो आपका अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, अड़तीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है पूछा जा रहा है कि पत्थर पर दब जमना, ये दब नहीं आप याद रखेंगे ये दूब है, ठीक है, दूब है, ये एक घास जैसा पौधा होता है, आप सभी जानते हैं दूब किसको कहते हैं। पत्थर पर दूब जमना मतलब सीधा समझ लीजिए कि पत्थर पर कोई पेड़ लगाना कितना जो है कठिन काम हो सकता है। तो अड़तीस का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन जो है सही होगा। याद रखेंगे असंभव बात करना, पत्थर पर अगर आप कोई भी पौधा नहीं लगा सकते हैं, अगर कोई लगा रहा है तो समझ समझ सकते हैं कि वो असंभव बात कर रहा है, असंभव काम को संभव बना रहा है। उनचालीस नंबर आपका क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि पानी उतरना, पानी उतरना का सही अर्थ क्या होगा इस मुहावरे का? तो उनचालीस का ए ऑप्शन आपका सही होगा। याद रखेंगे शर्म न रहना, क्या रहना, शर्म न रहना, ठीक है, पानी उतर जाना इसका अर्थ है शर्म न रहना। चालीस नंबर क्वेश्चन है, कि नाक कटना, नाक कटने का क्या अर्थ होगा? तो चालीस का ए ऑप्शन आपका सही होगा, रखेंगे प्रतिष्ठा जाना। क्या जाना? प्रतिष्ठा जाना। आगे बढ़ जाइए और देखिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि नौ दो ग्यारह होना, नौ दो ग्यारह होना इसका सही अर्थ क्या होगा? तो इकतालीस का यहाँ पर जो है आपका सही जो आंसर होगा वो डी होगा। डैट मीन्स याद रखेंगे भाग जाना। क्या करना? भाग जाना। चलिए आगे बढ़ेंगे और बयालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, बयालीस नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि आंखों में धूल झोंकना, आंखों में धूल झोंकना इसका जो है क्या सही आपका आंसर होगा? तो बयालीस का डी ऑप्शन आपका सही होगा, ये देखेंगे धोखा देना आपका बिल्कुल ही यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर आपके तैंतालीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। आ, आप देख सकते हैं कि आ, आसमान पर चढ़ना, आसमान पर चढ़ना इस मुहावरे का क्या सही अर्थ होगा यही आपको बताना है। तो तैंतालीस का आपका बी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे अधिक प्रशंसा करना। क्या करना? अधिक प्रशंसा करना। चलिए आगे बढ़िए और देखिए नेक्स्ट यहाँ पर चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि आग में घी डालना, आग में घी डालना इसका क्या अर्थ होगा? तो चौवालीस का बी ऑप्शन आपका जो है सही होगा, देखेंगे क्रोध को भड़काना, क्रोध को भड़काना ये जो है आपका क्या होगा सही आंसर होगा। क्या होगा? आग में घी डालने का सही ये अर्थ होगा। आगे देखिए नेक्स्ट अपने पैंतालीस नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कान भरना, कान भरना इसका जो है सही अर्थ क्या होगा? तो पैंतालीस का ए ऑप्शन आपका सही होगा, देखेंगे देख सकते हैं गुपचुप निंदा करना, गुपचुप निंदा करना इसका जो है आपका सही जो है अर्थ होगा। छियालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, अंक भरना, अंक भरना का सही आपका जो है अर्थ क्या होगा? तो छियालीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका ए होगा। डैट मीन्स आप जो है याद रखेंगे स्नेह करना। क्या करना? स्नेह करना। चलिए आगे बढ़ जाएंगे और देखेंगे अपने जो है सैंतालीस नंबर क्वेश्चन को। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है अगर मगर करना, अगर मगर करना इसका जो है सही अर्थ क्या होगा यही आपको बताना है। तो सैंतालीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा वो आपका सी होगा। डैट मीन्स याद रखेंगे बहाने बनाना। क्या करना? बहाने बनाना। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है अक्ल का पुतला, अक्ल का पुतला इसका क्या अर्थ होगा? तो अड़तालीस का डी ऑप्शन आपका सही होगा, देखेंगे बहुत बुद्धिमान। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाएंगे और देखेंगे नेक्स्ट अपने उनचास नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि अक्ल पर पत्थर पड़ना इसका क्या अर्थ होगा? तो उनचास का डी ऑप्शन आपका सही होगा, देखेंगे बुद्धि भ्रष्ट होना, बुद्धि भ्रष्ट होना किसका अर्थ है? अक्ल पर पत्थर पड़ना का। इस तरह से आपका मुहावरा और लोकोक्ति भी कंप्लीट होता है और इस तरह से व्याकरण के सभी क्वेश्चन का चैप्टर वाइज जो है तैयारी करवाया गया है। आज आपका सत्रह नंबर जो वीडियो है वो भी कंप्लीट हुआ। तो इस सभी सत्रह वीडियो को आप लोग जो है नहीं देखें तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाकर के जरूर देख लीजिए और इसका पीडीएफ आपको हमारे मोबाइल ऐप पर मिल जाएगा। तो वहाँ से जाकर के आप लोग मोबाइल ऐप जो है मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ से आप लोग सभी सब्जेक्ट के महत्वपूर्ण क्वेश्चन का पीडीएफ आप लोग जो है डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।